दोस्तों, स्टॉक मार्केट में entry और exit बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जब अक्सर आपका स्टॉक मार्केट में लॉस होने लगता है तो आपको ENTRY लेने में स्टॉक मार्केट से डर लगने लगता है। इस वीडियो में हम वो सारी चीज़ें कवर करने वाले हैं कि स्टॉक मार्केट में हम सही जगह पे ENTRY लें और सही जगह पे exit कर पाएँ। स्टॉक मार्केट में ENTRY करने के लिए हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, स्टॉक मार्केट में ENTRY कब करनी है और ENTRY के बाद हमें क्या करना है स्टॉक मार्केट के अंदर, ये सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ में ये भी डिस्कस करेंगे कि ऑप्शन ट्रेडिंग के अंदर और इंट्राडे के अंदर हम लोग ENTRY और exit कैसे प्लान करें। अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा और वीडियो पसंद आता है तो उस पर एक कमेंट करना है, उस वीडियो को शेयर भी करना है। तो इसके लिए हम लोग तो आपके सामने ये निफ्टी का चार्ट है और निफ्टी के इस चार्ट पर हम लोग प्लान करेंगे कि हम लोग किसी भी पॉइंट पर कैसे ENTRY ले पाएँ और कैसे हम लोग exit कर पाएँ। तो हम लोग किसी भी दिन का चार्ट ले लेते हैं। चार्ट हम लोग पाँच पाँच मिनट का चार्ट है और चार्ट में पाँच मिनट के चार्ट पे हम देखिए ऑप्शंस में ट्रेडिंग कर रहे हो या इंट्राडे ट्रेडिंग किसी स्टॉक के अंदर कर रहे हो, हमें ENTRY और exit बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि ENTRY हम किस पॉइंट पे लें। ज़्यादातर ट्रेडर्स के साथ ये होता है कि वो ENTRY गलत टाइम पे ले लेते हैं और उनको पता रहता है कि स्टॉक ऊपर जाने वाला है या नीचे जाने वाला है, ये उनके डिसीजन होते हैं, वो मार्केट के एनालिसिस नहीं करते हैं और उनका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, ज़्यादातर लोग का इसमें लॉस होता है। तो हम लोग इस वीडियो में प्लान करेंगे कि हम लोग ENTRY और exit कैसे प्लान करें। देखिए, हमें मार्केट के ट्रेंड को सबसे पहले फॉलो करना है कि मार्केट का ट्रेंड कौन सा चल रहा है। देखिए, इस टाइम जब ये मार्केट यहाँ पे ये सात तारीख की मार्केट है, आज की मार्केट है, यहाँ पे मार्केट ओपन हुई और हमें यहाँ पे पता नहीं चल पा रहा था कि एग्जैक्टली ट्रेंड अभी क्या चल रहा है। तो हमें मार्केट में तुरंत ENTRY अपनी प्लान नहीं करनी है, हमें मार्केट के ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना है। तो ट्रेंड को आइडेंटिफाई कैसे करना है, तो हम लोग इस यहाँ पे हम लोग कोई ट्रेंड यहाँ पे प्राइस एक्शन हम लोग देख पा रहे हैं कि मार्केट ओपन हुई, फिर मार्केट ने एक स्विंग बनाया, दूसरे स्विंग ने पहले स्विंग के हाई को ब्रेक नहीं किया है। तो ओवरऑल हम लोग यहाँ पे मार्केट की ENTRY के लिए हमने एक वीडियो बनाया था जहाँ पे मार्केट का ट्रेंड हम लोग जान सकते थे फिबोनाची इंडिकेटर के माध्यम से। तो वहाँ हम ये इंडिकेटर लगा सकते हैं थे, ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते थे या कुछ भी ऐसा प्लान कर सकते थे। देखिए, यहाँ पे हम लोग दो तरीके, कई तरीके हैं वैसे जो मैं इस तरीके में आपको डिस्कस करने वाला हूँ। तो दो तरीके, देखिए यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन थी, यहाँ पे मार्केट ने एक हाई बनाया था इसमें और दूसरा हाई मार्केट ने यहाँ बनाया। तो इस ट्रेंड लाइन के साथ साथ मार्केट यहाँ पे फिर से आ, जो हाई बनाया था वहां तक गई, इस ट्रेंड लाइन का जो इसका रेजिस्टेंस फेज था और वहां से मार्केट फिर से वापस आ गई। पहली चीज पहली चीज तो हम इससे ट्रेंड जान सकते थे। और दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज है हमने ट्रेंड जानने के लिए हम लोग क्या कर सकते थे, ये वीडियो मैं पहले बना चुका हूं, प्लीज आप उसको जाके जरूर देखिएगा कि हम लोग फिबोनाची रिट्रेसमेंट के थ्रू हम लोग मार्केट का ट्रेंड कैसे जान सकते थे। देखिए, मार्केट में एक हाई था, ये एक लो बना था और मार्केट जो भी है आपके फिफ्टी परसेंट के रेशियो के ऊपर सस्टेन नहीं कर पाई है, इसलिए मार्केट के ट्रेंड बेयरिश है। ये वीडियो मैंने बनाया था, इसका जो लिंक है मैं आई बटन पर दे दूंगा, इस वीडियो को आप चेक कर लीजिएगा। तब कभी भी मार्केट में ट्रेंड को लेके आपको इसमें वेट तो करना पड़ सकता है, लेकिन जब भी आप होंगे आप ट्रेंड आपका कभी भी गलत नहीं होगा मार्केट के अंदर, ये मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ। इस वीडियो को जरूर देखिएगा। देखिए हम लोग दो तरीके जान गए कि मार्केट में बेसिकली ट्रेंड क्या चल रहा है। अब यहाँ पे हमें ये पता चल गया कि ये मार्केट का ट्रेंड बेरिश है और यहाँ पे हम कई जगह पे ENTRY ले सकते हैं। देखिए यहाँ पे आपको ये स्विंग मिला, इस स्विंग के अंदर हम लोग मार्केट में ENTRY ले सकते थे। हमें देखिए बहुत बड़े टारगेट्स प्लान नहीं करने चाहिए निफ्टी के अंदर, क्योंकि कब जब भी आपको बड़ा बड़ा प्रॉफिट हो जाएगा तो फिर आप हमेशा ये सोचोगे कि मार्केट में हमें पचास पॉइंट, सौ पॉइंट, अस्सी पॉइंट इस तरह से मिल जाए। आप हमें हमेशा उस रिस्क के आगे आप ट्रेड लिया कीजिए जब आपको पता है कि हमारा बीस परसेंट का स्टॉप लॉस है, बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस है, तो हमें लगभग चालीस पॉइंट तो साठ पॉइंट मिल जाए। तो देखिए यहाँ पे हम लोग ENTRY प्लान कर सकते थे, पहली ENTRY यहाँ प्लान कर सकते थे, दूसरी ENTRY यहाँ हम लोग प्लान कर सकते थे, तीसरी ENTRY हम लोग यहाँ प्लान कर सकते थे। तो सबसे बेस्ट ENTRY ये मानी जाती क्योंकि इसने अपना लो भी ब्रेक यहाँ पे किया था। और इसी तरह से हम लोग टारगेट प्लान कर सकते थे ये मार्केट कहाँ तक जा सकती थी। तो देखिए मार्केट में यहाँ तक मार्केट जाने का जो सिनेरियो रहा है, टारगेट हम लोग कैसे प्लान करेंगे, टारगेट के लिए हमें मार्केट की एनालिसिस पहले से करके रखनी पड़ती है। और जैसे हम लोग यहाँ पर डेली चार्ट खोलते और डे, डेली चार्ट में आप एक कैंडल देख रहे थे, डेली चार्ट में एक कैंडल का यहाँ पे सपोर्ट था। देखिए वो सपोर्ट मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, इसको थोड़ा सा जूम करेंगे आपको पता चल जाएगा कि हमें कहाँ तक टारगेट प्लान करना था। ये देखिए यहाँ पे हम लोग ये टारगेट यहाँ तक प्लान कर सकते थे। ये जो कैंडल है, ये जो कैंडल है इसका जो ये इसको हम लोग यहाँ पे प्लान कर सकते थे कि ये हमारा जो है इस ट्रेड का टारगेट होगा। तो एग्जैक्टली जब आप देखेंगे तो मार्केट इसी जो लाइन खींची हुई है इसी लाइन तक मार्केट आई आज के दिन, और फिर यहीं से मार्केट वापस से रिवर्स हो गई। देखिए ये वो लाइन है, ये आप देख पा रहे होंगे। इस लाइन को अगर अगर आपको दिखाई नहीं दे रही तो इस लाइन का थोड़ा सा कलर चेंज करके कर देंगे ब्लैक, और उसको थोड़ा सा बोल्ड कर देंगे ताकि ये लाइन आपको ठीक से विजिबल हो जाए, आपको ठीक से दिखाई दिखाई देने लगे। तो यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा बोल्ड करूँगा। अब ये देखिए मार्केट यहीं से इसी लेवल तक आई और यहाँ से मार्केट जो है फिर से बुलिश हो गई। आप यहाँ पे दोबारा ट्रेंड रिवर्सल प्लान कर सकते थे उसी इंडिकेटर के माध्यम से जो फिबोनाची इंडिकेटर्स मैंने बताया है, या ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट भी था। यहाँ पे भी दो चीज़ें हमें मिल रही हैं, एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट मिल रहा है, दूसरा फिबोनाची इंडिकेटर। यहाँ से हम लोग प्लॉट कर सकते थे किसी भी लेवल से, इस स्विंग के लेवल से हम लोग फिबोनाची इंडिकेटर प्लान कर सकते थे कि ये जो हाई प्राइस था यहाँ से लगभग जब मार्केट फिफ्टी परसेंट के ऊपर सस्टेन करने लगी तो यहाँ पे हमारा ENTRY बन सकता था। देखिए यहाँ मार्केट फिफ्टी परसेंट के ऊपर सस्टेन कर रही है। अब जब इस लेवल का ब्रेकआउट आता था तो यहाँ पे हम लोग ट्रेड प्लान कर सकते थे। यहाँ पे कोई रेड कैंडल बनने के बाद एक ट्रेड हम लोग प्लान कर सकते थे, क्योंकि हमें मार्केट का यहाँ व्यू पता चल गया था कि मार्केट का व्यू बुलिश है और मार्केट में जो हमारे जो, जो टारगेट होंगे, अभी भी टारगेट से ये लगभग काफ़ी दूर है। टारगेट जो है हमारे सात सौ अस्सी के आसपास है और सात सौ पचास यहाँ पर ट्रेड कर रहा है और मार्केट लगभग इस लेवल तक मार्केट का जाना है लगभग तय ही माना जाता है। तो पहला जो हमारा जो टारगेट है वो सात सौ सत्तर के आसपास है और दूसरा टारगेट जो जो निकल के आ रहा है सात सौ अस्सी के आसपास है और सात सौ पचास इस टाइम मार्केट चल रही है। तो यहाँ पे अभी आप इसी वीडियो में देखेंगे, आप आज का चार्ट ओपन करके देखिएगा कि लगभग आपको ये टारगेट इस ट्रेड में मिलते नजर आ रहे हैं। और यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस कभी भी हिट नहीं हो सकता। जो एक कैंडल अभी फाइव मिनट की लाइव मार्केट चल रही है, तो ये जो भी फाइव मिनट का कैंडल बन रही है, रेड कैंडल बन रही है, और इस रेड कैंडल के लो के नीचे का स्टॉप लॉस रहेगा और इस कैंडल के हाई के ऊपर हमारी ENTRY रहेगी। अगर आप इस तरह से ट्रेड प्लान करेंगे, अगर आप इस तरह से ट्रेड प्लान करते हैं तो ज़्यादातर आपके ट्रेड जो है सही होने वाले हैं। यहाँ पे आपने ट्रेंड आइडेंटिफाई कर लिया है कि मार्केट का ये ट्रेंड है, आपने टारगेट भी आइडेंटिफाई कर लिया है, तो हमारी ENTRY और exit दोनों चीज़ें प्लान हो गई है। इस वीडियो के खत्म होने के बाद आप इस सात तारीख का आज का चार्ट है और इस चार्ट को जरूर देखिएगा। साथ में आप ये देखिएगा कि निफ्टी का ये जो टारगेट है यहाँ तक आया कि नहीं। जो दो टारगेट मैं बना के दे रहा हूँ, सात सौ सत्तर का टारगेट और दूसरा टारगेट है वो सात सौ अस्सी का टारगेट है। अगर ये टारगेट आता है तो समझ लीजिए आज आपने ENTRY और exit का पूरा नॉलेज आपको मिल गया है, आप ENTRY और exit सीख चुके हैं। अगर कुछ भी डाउट रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट कर सकते हैं। और अगर अगर आप इस वीडियो को रिपीट करके दे, देखते हैं, दो तीन बार देखेंगे इस वीडियो को रिपीट करके, तो आपके मन में कोई भी डाउट ENTRY और exit को लेके नहीं रहेगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई है। इस वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को शेयर करना, उस पर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।